हेलो, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम गाजर मूली का अचार बनाएँगे। इसके लिए सबसे पहले हम सूखे मसाले भून लेते हैं। ये मैंने दो चम्मच राई लिए, इसके साथ ही दो चम्मच सूखा धनिया, दो चम्मच हम मेथी ले लेंगे, चौथाई चम्मच हम इसमें अजवाइन डालेंगे और साथ में एक चम्मच हम इसमें जीरा डालेंगे और आठ से दस काली मिर्च। इनको हमें लो फ्लेम पे अच्छे से भूनना है। अगर आप अचार ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो मसाले की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा दीजिए। मैं इसमें चार मूली और चार गाजर का अचार बना रही हूँ। गैस की फ्लेम हमें लो रखनी है और लो फ्लेम पे अच्छे से भूनना है। इन मसालों को भूनने में लगभग दो तीन मिनट लगते हैं। जब हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और दो मिनट इसे लगातार चलाएँगे। अभी पैन गर्म है तो मसाले नीचे से जले ना। ये देखिए मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। जब तक मसाले ठंडे हो रहे हैं तब तक हम गाजर और मूली काट लेते हैं। मूली को हमने पहले धो के छील के पोंछ के ले लिया है। एक इंच जितने बड़े बड़े हम मूली के टुकड़े कर लेंगे और उसे ऐसे लंबा पतला पतला काट लेंगे। इसे अचार जल्दी गलेगा और खाने में भी ये आसानी होगी। ये देखिए बिल्कुल पतली पतली मूली को काट लिया है। इसी तरह ही हमें गाजर को काटना है। ये देखिए एक एक इंच के टुकड़े कर लिए गाजर के और अब हम इसे पतला पतला काट लेंगे। गाजर थोड़ी हार्ड होती है तो उसके टुकड़े थोड़े और पतले कर लीजिए। इसी तरह हम सारी गाजर और मूली को काट के तैयार कर लेंगे। ये पंद्रह सोलह हरी मिर्च लिए। हरी मिर्च को भी हमें पतला पतला लंबा काट लेना है। ये देखिए मिर्च के तीन टुकड़े कर लिए और इसे बीच में से काट देंगे। आपको जितना तीखा पसंद है आप उस हिसाब से हरी मिर्च कम ज़्यादा ले लीजिए। इसी तरह हम सारी हरी मिर्च को काट के तैयार कर लेंगे।
हमने गाजर, मूली और हरी मिर्च सभी को काट के तैयार कर लिया है। ये देखिए, बिल्कुल पतला पतला काटा है। अब हमने जो मसाले भून के रखे थे वो ठंडे हो गए तो उन्हें पीस लेते हैं। मसालों को हमें ज़्यादा बारीक नहीं करना है, बस हल्का दरदरा सा पीस के तैयार कर लेना है। मसाले को हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच कलौंजी डालेंगे। दो चम्मच हम इसमें पीली राई की दाल डालेंगे और एक चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ले लिए हैं। एक चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और दो चम्मच हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। इन सभी को मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए। ये देखिए सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख देंगे और उसमें एक कटोरी जितना तेल डालेंगे। तेल को हमें अच्छे से गर्म करना है जब तक कि उसमें धुआँ निकलने ना लग जाए। ये देखिए तेल से धुआँ निकल रहा है। अब हम गैस बंद कर देंगे और तेल को थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब तेल हल्का सा ठंडा हो जाए तो इसमें आधा चम्मच हम हींग पाउडर डालेंगे और हमने जो गाजर, मूली और हरी मिर्च को काट के रखा था वो इसमें डाल देंगे और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम गैस को फिर से ऑन करेंगे और गैस की फ्लेम हम लो रखेंगे और लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए गाजर, मूली और हरी मिर्च को पकाना है। पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए हम अचार को पकाना है। अब हमने जो सूखे मसाले तैयार करके रखे हैं वो इसमें डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस अचार को आप तुरंत दूसरे दिन ही खा सकते हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। आप एक बार बना के देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। ये देखिए, हमने सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच विनेगर डालेंगे। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल दीजिए, नहीं तो एक नींबू का रस डाल दीजिए। एक मिनट के लिए हम अचार को और पका लेंगे। अब हमारा अचार बनके तैयार हो चुका है। इसे हम ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे एक कांच के जार में भर के रख लेंगे।
ये देखिए, अचार ठंडा हो गया है, इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे एक डिब्बे में भर के रख लेंगे। अगर आपको कोई और रेसिपी देखनी है तो आप कमेंट कीजिए। जार सूखा और साफ़ होना चाहिए। सारे अचार को हमने जार में डाल दिया है और ऊपर जो किनारे पे अचार लगा है उसे एक टिश्यू पेपर या किसी सूती साफ कपड़े से पोंछ लेंगे। ये हमारा गाजर, मूली और हरी मिर्च का अचार बनके तैयार हो चुका है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।